हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठे ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। दोस्तों बस यही एक लाइन है जो कि आपके लिए काफ़ी कुछ कर सकती है, क्योंकि अब आप ऐसी अवस्था में पहुंच ही चुके हैं। क्योंकि हम देखेंगे ctet की class, CTET, TET, UP TET, super TET, MP TET, J TET, H TET, मतलब कोई भी टेट हो, आ, अगर आप देखें तो सिलेबस लगभग एक समान रहता है, ज़्यादा बहुत कोई अंतर नहीं होता है। तो ये सबके लिए होगा एक प्रकार से। चलिए, पिछली दो क्लास में हमने सारे कॉन्सेप्ट number system के सीख लिए हैं। अब हमें सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन करने हैं। ईमानदारी से क्लास को एंड तक देखना, बीच में कभी स्किप ना करना। अगर आप इस वीडियो को डेमो के रूप में कहीं देख पा रहे हैं तो वीडियो को डाउनलोड नहीं करना, सिर्फ ऑनलाइन देखना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके रखिए और देखते रहिए। क्वेश्चन पहला है, बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन देखने में अगर नए हैं आप इस खेल में तो थोड़ा सा आपको अजीब सा लगेगा। Zero point zero five into zero point zero five minus zero point zero five और इंटू फिर वही क्या है, और sorry zero three and zero three ना, इसमें एक फार्मूला बनेगा। आ, सबसे पहले हम आपको याद दिला दें इधर साइड में, अगर आपको ये फार्मूले आते हैं आ, तब तो अच्छी बात है। अगर आपको ये फार्मूले नहीं आते हैं तो अब वक्त आ गया है कि आप अपनी भूली बिसरी यादों को एक बार फिर से ताज़ा करिए और इनको सबको आप क्या करोगे भैया, इनको आप ले के चलो, याद करके चलो इन फार्मूलों को, क्योंकि इन्हीं का तो अभी यहाँ पे प्रयोग होने वाला है। ये देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूँ, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं माइनस प्लस में। अगर माइनस वाला फार्मूला होता है तो टू ए बी माइनस होता है बस, बाकी ये ए और बी हमेशा प्लस होता है दोनों में, याद रखना। तो इसमें हम क्या करेंगे, काहे लिए हम इसको लिख रहे हैं, देखो इधर साइड में दिखा देता हूँ, उधर मैंने कुछ मीनिंग लिखा था ऊपर साइड, उसको आप अनदेखा कर देना, नहीं तो मैं मिटा ही देता हूँ। चलो चलिए अब हम सवाल पे चलते हैं। अगर हम यहाँ पर मान लें कुछ, क्योंकि मैथ में मानना बहुत बड़ी बात है, चलिए लिख लीजिए, माना a equal zero point zero five and b equal zero point zero three. अगर हम इसको मान लेते हैं तो हमारा जो ये पूरा क्वेश्चन है वो कुछ ऐसे बन जाएगा। यहाँ पे ध्यान देना, ये a into ए हो जाएगा माइनस ये b into B बन जाएगा, नीचे आपका a minus B बन जाएगा। बोलिए बन जाएगा ना? क्यों? क्योंकि मैंने a का इक्वल ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव मान लिया और b को ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री मान लिया। अब अगर इसको हम आगे सिंप्लीफाई करते हैं, नीचे अगर आपको दिख रहा है तो मैं नीचे भी लिख सकता हूँ, दिख रहा है। चलिए तो a का a में मल्टीपल करोगे, a का स्क्वायर माइनस b का b में, तो b का स्क्वायर और ये a minus B ऐसे रहेगा। फाइनल में आप सबको पता है क्या होने वाला है, मैं यहाँ ऊपर साइड में ले चल के कर देता हूँ, यहाँ से पकड़ के यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, सबसे पहले मैंने फार्मूला साइड में लिख दिया है, होता है A plus B and A minus B. कहीं कहीं माइनस वाला पहले लिखते हैं, प्लस वाला बाद में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मल्टीपल करने पे क्रम बदल जाए अगर तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, उत्तर वही आता है। जैसे दो का पाँच में गुणा करोगे तो दस आएगा, पाँच का दो में करोगे तब भी दस आएगा। नीचे जैसे है जो है उसको वैसे लिख दिया जाएगा, ये हो गया। अब अगर आप देखें तो एक फ्रैक्शन फॉर्म में हो गया, ये ये एक भिन्न के रूप में हो गया। मैं थोड़ा एक्सपेंड करके आपको बता दे रहा हूँ, वैसे तो इसको काट दें यहीं पे, लेकिन मैं आपको इसको थोड़ा विस्तृत फॉर्म में बता देता हूँ। ये देखिए, इसको ये पूरे के नीचे है ना, तो इसको हम इतना लिख सकते हैं, बोलिए लिख सकते हैं ना? आ, नहीं तो मैं इसको एक बार में कर देता हूँ, आप ध्यान दीजिए, नहीं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। क्या मतलब है फालतू ज़्यादा एक्सपेंड करने से। आ, आ, ये काट दीजिए माइनस वाला, बस क्या बचेगा, ए प्लस बी। अब ए प्लस बी उत्तर हो गया, लेकिन ये रियल आंसर नहीं है क्योंकि मैंने तो पहले कुछ और माना था। जो माने हैं उसका मान रख देंगे zero point zero five and plus ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे पता है, उसके बाद इसको जोड़ेंगे तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट आएगा। ये तो था बेसिक रूल, लेकिन ये आपके एग्जाम में काम नहीं आएगा। मैं इसका ट्रिक बता देता हूँ, अभी ध्यान देना, एक सेकंड में या पाँच सेकंड में कर लो, एक नहीं बोलूँगा मैं, पाँच सेकंड में कर लोगे। ये बेसिक हो गया, आपने इसे समझ लिया होगा। नोट करिए, वीडियो को स्क्रीन पे टच करके रोक लीजिए और लिख लीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें, और अगर आप ऐप में देख रहे हैं, आपने पूरा कोर्स लिया है, अच्छे ढंग से देख रहे हैं, तो फिर क्या करना है आपको, ईमानदारी से रेगुलर पढ़ना है और कोई भी क्लास मिस नहीं करना है, एक टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं। ये सारे कार्य अगर आप करेंगे तो निश्चय ही आप बहुत जल्दी ही जो चाहते हैं वो मिलेगा, मतलब एग्जाम में आप क्वालिफाइड होंगे। आप देखिए, इसका ट्रिक मैं बता दूं, अगर आप यहाँ पे देखो तो माइनस है, यहाँ पे भी देखो तो माइनस है, ये दोनों एक समान है, ये दोनों एक समान है। इनको देखने के बाद अगर दूसरा सवाल आपको इस तरह से मिलेगा तो आपके दिमाग में आ जाएगा कि तो इसके रूप का बनेगा, बनेगा ना, बनेगा। तो अगर नीचे माइनस है, नीचे माइनस है तो आप क्या करोगे, ये जो दोनों दिए गए हैं, देखो यहाँ पे दो प्रकार के संख्याएं हैं, दो प्रकार की गिनतियां हैं, एक तो 0.03 वाली है, एक 0.05 वाली, बस बाकी तीसरा कुछ नहीं है, उन्हीं का रिपीट करके लिखा गया ना। अगर यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो आप क्या करोगे, इसके लिए ट्रिक है ए प्लस बी, याद रखना। क्या है भैया ये ट्रिक, मान लो कहीं दिया नहीं, मैंने बता दिया ट्रिक ए प्लस बी। आपको इस तरह के सवाल देखते ही सिंपल में जोड़ देना है फटाफट, 0.05 प्लस 0.03 जोड़ देना है एंड 0.08 इसका आंसर आ जाएगा।
अगर आप सवाल एग्जाम में देख रहे हो, आपका कैलकुलेशन फास्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट मजबूत है, तो आप इसको जैसे देखोगे आपके दिमाग में तुरंत इसका इमेज बन जाएगा, आप दो सेकंड में उत्तर डिसाइड कर लोगे। हो जाएगा ना, हो जाएगा ना भाई, सिंपल सी बात है, ये हो गया। लेकिन इसमें थोड़ा सा कभी-कभी अंतर हो सकता है, वो कैसा मैं बताता हूँ। चलिए अगले सवाल में दिखा देता हूँ मैं आपको। आ, सवाल बदल दूँ या फिर यही रहने दूँ? चलिए इसी पे दिखा देते हैं, जाने दीजिए, बदलने से क्या मतलब है। अब गौर करना इधर साइड में, ये तो हो गया आपका। अगर आपने नहीं लिखा था अभी तक, मुँह ही देख रहे थे खड़े होके, तो भैया वीडियो को थोड़ा पीछे करके फिर से लिख लीजिए। अगर यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है तब क्या होगा भाई? सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे प्लस है यहाँ पे माइनस है, यानी ऊपर अगर माइनस है तो पक्का है कि ये सूत्र बनेगा, लेकिन अगर प्लस होगा तो नहीं बनेगा, कुछ और होगा, याद रखना। अगर ये प्लस हो गया तो फिर ये सब नहीं बनेगा, फिर कुछ और होगा। तो क्या होगा अगर ये प्लस हो जाए तो? फिर आपका जो ट्रिक होगी, अब आप बेसिक छोड़ो जाने दो, ए माइनस बी होगा, क्योंकि आप कंपटीशन में बैठेंगे। ए माइनस बी यानी आप घटा दोगे तो क्या हो जाएगा, ये 0.05 से 0.03 आप सब्ट्रैक्ट करेंगे, 0.02 इसका आंसर आएगा। ये क्या है ट्रिक नंबर इसका, इसी का दूसरा है मान लीजिए। बात समझ में आई ना? बहुत से छात्र, बहुत से साथी कमेंट कर रहे हैं, खूब ढकेले पड़े हैं, मैं उनका नाम नहीं बोल रहा हूँ। जैसे मोहित देखिए कमेंट कर रहे हैं, अनंत, विनीता, और कौन है, संध्या और पंकज, मुझे पता है, लेकिन टाइम बहुत वेस्ट होता है, इसलिए माफ़ी चाहते हैं आप लोग से, मैं किसी का नाम नहीं बोल सकता हूँ, सिर्फ और सिर्फ मैं पढ़ा सकता हूँ बस, ठीक है। चलिए ये नोट करिए। अब कुछ हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप क्वेश्चन में। इस तरह के कुछ सवाल आप खुद से ट्राई करोगे। दो सवाल आपके लिए होमवर्क हैं। जो बच्चे होमवर्क करते हैं बहुत अच्छे कहलाते हैं, वैसे आप बच्चे नहीं हैं लेकिन फिर भी होमवर्क करिएगा ज़रूर। ये उसी टाइप के हैं, सेम टू सेम। अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो देख पा रहे हैं तो आंसर फट से कमेंट कर दीजिए जल्दी से। देखिए हमारे मित्रगण लोग आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई भी कर ले रहे होंगे, pvrstudy नाम से रिप्लाई जा रहा है ना, तो आपका जो भी सवाल है आप करिए, कमेंट के माध्यम से आपके बातों का भी सोल्यूशन किया जाएगा, लेकिन हम आपका नाम नहीं बोलेंगे क्लास में। हो गया, जल्दी फट से नोट करिए, देर मत करिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। देखिए अगला सवाल type number second. Second type में भी हम सर्वसमिका के आधार पर ही क्वेश्चन करेंगे। ये सर्वसमिका चेंज हो जाएगी, अब ध्यान देना। सर्वसमिका आपको याद होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में नहीं दिया जाएगा, मैं बगल में लिख दे रहा हूँ तो एग्जाम में नहीं आएगा ऐसे, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, देखने के बाद आपका दिमाग दौड़ना चाहिए। पहले बेसिक कॉन्सेप्ट देखिए। अगर हम इसको ए मान लें आठ को और सात को बी मान लें तो ये हमारा क्या बन जाएगा फार्मूला, भाई सिंपल सी बात है, अगर हम आठ को ए मान लेंगे तो ये ए गुणा ए गुणा ए और ये बी गुणा बी गुणा बी हो जाएगा, चूँकि तीन तीन बार है, और ये ए गुणा ए और धन ये ए गुणा बी और धन ये बी गुणा बी, यही बनेगा ना। फाइनल में अगर आप देखोगे तो ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, नीचे आपका बन जाएगा ए का स्क्वायर और ये प्लस ए बी और धन ये बी का स्क्वायर। इतना ठीक है ना। इसके आगे जो होगा वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि इसके आगे आपको ये फार्मूला आएगी नहीं, सर्वसम का पता नहीं होगी तो ठीक नहीं होगा, लेकिन आप याद कर लीजिए तो ठीक है, ठीक होगा सब। चलिए अब हमें पता है कि इस सर्वसमिका का जो a cube minus b cube का मान होता है, अब हम यहाँ के बाद यहाँ इसको ले चल रहे हैं, ध्यान देना, यहाँ के बाद यहाँ इसका जो मान होता है वो ए माइनस बी एक कोष्ठक में और दूसर के वाले में सब प्लस होता है। क्या होता पता है, ए का square plus A B plus B का स्क्वायर। देखिए कुछ लोग पहले बी स्क्वायर बाद लिख देते हैं, बाद में ए बी लिखते हैं, वो भी सही है, गलत नहीं है, ठीक है। तो नीचे जो है इनको ऐसे लिख दो चुपचाप, सिंपल में है ये, सीधे साधे, बिना किसी प्रकार की छेड़छाड़ के इनको लिख दीजिए। अब अगर आप इनको प्यार से देखिए तो जो इनका मान है, इनका मान दोनों का बराबर है, ये आप कैंसिल कर सकते हैं। फाइनल में आपके पास ए माइनस बी आएगा और आप बड़े ही धाक से कह सकते हैं कि इसका उत्तर एक आएगा। कैसे एक आएगा? क्योंकि हमने ए की जगह पर आठ माना था, बी की जगह पर सात माना था, तो फाइनल में हम इनको ये फाइनल रूप दे दें कि इनका उत्तर एक आएगा। इसको आप लिख लीजिए, इनका मैं आपको ट्रिक सुझा देता हूँ, वैसे आपके दिमाग में ट्रिक आ गया होगा, नहीं आया है तो देखिए मैं लाता हूँ, ध्यान दीजिए। लेकिन जो सर्वसमिकाएँ मैं साइड में लिख रहा हूँ इनको याद जरूर करिए, याद करने के लिए लिख के रख लीजिए, सुबह सोते शाम एक बार देख लीजिए, याद हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। आपको बहुत सी चीज़ें याद होंगी जो आप चाह के भी नहीं भूल पा रहे हैं, तो ये तो याद ही हो जाएगा ना। इसकी भी ट्रिक देखिए, जो हमने अभी बेसिक कॉन्सेप्ट किया उसके आधार पर हमें अनुभव हुआ कि इसकी ट्रिक ए माइनस बी होगी। कैसे होगी देखिए, आपके मन में अगर इसका फार्मूला बन रहा है a cube minus b cube का, तो आपको पता है कि लास्ट में जो फार्मूला बनता है वो a square plus b square और प्लस ए बी का बनता है, यही बनता है ना। तो हमको ये भी दिख रहा है यहाँ पर कि नीचे वाला जो बनेगा वो इसके आकार का बनेगा, तो भाई ये तो दोनों कट जाएंगे, तो बचेगा क्या, वही ए माइनस बी बचेगा ना। तो ये ट्रिक हो गई, बस इसमें और कोई ट्रिक नहीं है। तो आप ए माइनस बी कर लोगे, आठ माइनस सात बराबर एक उत्तर आ जाएगा, तीन सेकंड दो सेकंड में आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आपको फार्मूला याद है, ये आपको सर्वसमिका जिसे आइडेंटिटी बोलते हैं इंग्लिश में, अगर ये आपको याद है तभी आपकी ये ट्रिक काम करेगी, अन्यथा आपका दिमाग जो है ना वो एग्जाम में जाने के बाद ट्रिक भुला जाता है, केवल बेसिक याद रखता बस। तो इसलिए ट्रिक के आधार पे कोई भी चीज़ मत पढ़िए, सिर्फ बेसिक सीखिए, उसके बाद ट्रिक तो आप खुद से बनाओगे ना, ट्रिक कहीं आसमान से नहीं आती है।
इस सवाल को भी आप कर लेंगे, उसी तरह से आप खुद से ट्राई करिएगा और मुझे उत्तर बताइएगा। देखिए अगर मैं ट्रिक के आधार पे इसको आपको करके दिखाऊं तो इसका आंसर पाँच आएगा, क्योंकि आप बारह से सात घटा लोगे पाँच आएगा। एक नज़र में आपको आंसर पता चल गया कि इसका आंसर पाँच आएगा दो सेकंड में ना। ये होता है ट्रिक और बेसिक। इस तरह से कोई भी बड़े बड़े सवाल भी आपको मिल सकते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे एक सौ पंद्रह गुणे एक सौ पंद्रह हो, यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस एक सौ अट्ठाईस हो, तभी आप घटा लोगे बस। कुछ भी हो वहाँ पर उससे कोई मतलब नहीं हो सकता, दशमलव में हो तो ये देख के नहीं घबराना, सिर्फ आपको तरीका लगाना है। लेकिन हाँ एक बात है कि आपको इसमें कैलकुलेशन आना चाहिए। अगर आपको ये कैलकुलेशन नहीं आता, सिंपल वाला बेसिक मैथ नहीं आता, तो फिर आप हल नहीं कर पाओगे, फिर आपका आंसर नहीं आएगा। देखिए इसमें एक फार्मूला और बन सकता है, एक तरह से और भी सवाल इसमें आ सकते हैं इस तरह से। वो क्या है, जब इसके प्लस वाले सूत्र पर आधारित सवाल हो। अब देखो ध्यान देना, ये माइनस का सूत्र आप नोट कर लीजिए ईमानदारी से। प्लस वाले में क्या होता है मैं नीचे दिखा देता हूं जिससे आपको अंतर समझ में आ जाए। ए का क्यूब और ये प्लस बी का क्यूब ना, नीचे ये ए प्लस बी हो जाता है, जो यहाँ माइनस है वो प्लस वाले में प्लस, और ये ए का स्क्वायर, ये माइनस ए बी और धन बी का स्क्वायर। बात समझ में आई ना? अगर प्लस वाला सूत्र है तो ये ए बी जो है वो माइनस होगा, अगर माइनस वाला है तो ये पहला ए माइनस बी माइनस होगा। अब अगर आप ध्यान दीजिए उसके अकॉर्डिंग, अगर हमें प्लस वाले फार्मूले पर आधारित सवाल मिला तो हमारे पास यहाँ पे प्लस का चिन्ह आएगा, लेकिन नीचे ऐसे नहीं रहेगा, सपाटा नहीं तो गलत है, फिर ये फिर बनेगा नहीं, तरीका नहीं बनेगा। नीचे यहाँ पर ये माइनस होगा, फिर ये क्या होगा, माइनस होगा। और इस आधार पे अगर हम ट्रिक लगाएंगे तो क्या बनेगा आपको पता है। इस आधार पे हमारी ट्रिक बनेगी, हमें पता है कि माइनस वाला कट जाएगा भाई, ये कट जाएगा, ऊपर का कट जाएगा, लेकिन फार्मूला में जो ये ए प्लस बी बच रहा है वो बचेगा ना। तो आप कह सकते हो कि इस तरह का जो सवाल है उसकी ट्रिक ए प्लस बी होगी, यानी इस सवाल का उत्तर उन्नीस होगा, बारह सात उन्नीस है ना। तो ये होते हैं आपके ट्रिकी सवाल। बहुत से छात्र अभी तक कमेंट कर रहे थे कि आप जीरो लेवल ही मैथ पढ़ाएंगे, हरदम बेसिक ही पढ़ाएंगे कि उसके ऊपर भी कभी जाएंगे। देखो यार, हर दिन लगभग हज़ार स्टूडेंट जुड़ते हैं बेसिक मैथ वाले, और उनका दर्द ऐसा होता ना कि वो किसी से कह नहीं पाते हैं। बाकी ये TET, CTET, SSC bank तो बहुत से चैनल वाले पढ़ाते हैं, बहुत लेके पड़े रहते हैं हरदम। इसी वजह से मैं उसको जो है नहीं बंद करने वाला था, लेकिन कुछ लोगों ने तो भाई हद ही कर दिया, तो मैंने सोचा चलिए ठीक है अब कुछ दिन के लिए डाउन कर देते हैं, अब आपको कुछ हाई लेवल में भी ले चलते हैं, ssc बैंक रेलवे की भी कुछ क्लास आपको दिखा देते हैं। तो ये number system चल रहा है, संख्या पद्धति। अगर आप ssc या रेलवे का परीक्षा देना चाहते हैं तो उसमें भी इस तरह के सवाल आते हैं।
अगला सवाल देखिए, बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल सा है। इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसमें कंपटीशन में पूछा गया कुछ रिकॉर्ड भी दिया है। ऑप्शन है सोलह, चौंसठ, बत्तीस, अड़तालीस। कह रहा कि किसी संख्या के दो तिहाई का तीन चौथाई बत्तीस है तो संख्या बताइए। भाई पहले तो आपको तिहाई चौथाई ये आना चाहिए, अढ़ैया अढ़ैया जो होता है, क्या सुने हो कि नहीं पहले के ज़माने में, जैसे पौवा उवा बोलते हैं, सुने हो ना, ये सब तो सुने होगे ना, तो उसी पे आधारित कुछ है ये। देखिए तिहाई का मतलब होता है तीन, एक बटा तीन, चौथाई का मतलब एक बटा चार। जैसे अगर मैं बोलूं कि चार का एक तिहाई तो मतलब चार गुणा एक बटा तीन। अगर मैंने कहा कि बारह का एक चौथाई मतलब बारह का एक चौथाई मतलब होता है तीन, ठीक है, यानी जिसमें चार का गुणा कर दें तो वो आ जाए बारह, यही मतलब होता है इसका तिहाई चौथाई का। चलिए देखते हैं, कह रहा कि किसी संख्या का, तो भैया हमें संख्या तो नहीं पता कौन सी संख्या है, तो पहले हम मानेंगे, क्योंकि मैथ में मानना बड़ी बात होती है, पहले माना जाता है, माना संख्या बराबर यक्स। अब प्रश्नानुसार चाहे मैं थोड़ा बड़ा कर दूं अगर, तो फिर मैं ऐसे लिखूंगा संख्या का तिहाई, फिर संख्या का चौथाई, फिर प्रश्नानुसार तब हल करूंगा, लेकिन मैं थोड़ा शार्ट कर दे रहा हूं क्योंकि आप कंपटीशन में है ना। प्रश्नानुसार कह रहा कि संख्या का जो है दो तिहाई का तीन चौथाई का मतलब होता है गुणा। संख्या का दो तिहाई मतलब यक्स का दो तिहाई मतलब दो बटा तीन का चौथाई मतलब तीन बटा चार, बीच में का बोला था मैंने इसलिए गुणा लगा दिया। कह रहा कि बत्तीस है। अब तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, क्लियर हो गया होगा। तो भैया सिंपल सी बात है, तीन से तीन काट दो, दो से दो काट दो, ये चार, दो दूना चार। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो x upon two equal thirty two बचेगा, यही बचेगा ना। x की वैल्यू सिक्सटी फोर आ जाएगी, आपको एकदम अच्छे से भली भांति ज्ञात हो गया होगा, है ना। ये देखिए क्रॉस मल्टीपल कर लेंगे तो यक्स का वैल्यू सिक्सटी फोर आ जाएगा। अब हम यहाँ पर उत्तर की जांच भी कर सकते हैं, मैथमेटिक्स में यही तो मज़ेदार होता है कि हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आंसर की जांच कर सकते हैं कि आंसर हमारा सही है कि गलत है। ऑप्शन नंबर बी सही है अगर आप ऑप्शन देखें तो। आ, मैं सामने से पूरी तरह से हट गया हूँ, आप चाहिए तो स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए वीडियो का, जिससे आप समझ सकें। चलिए अब हम आपको इसका प्रूफ दिखा देते हैं। ये आंसर तो हो गया, इसका प्रूफ देख लीजिए कुछ मिनट में। कह रहा था कि संख्या का तीन चौथाई, यही कह रहा था ना, बत्तीस है, लेकिन उसके पहले दो तिहाई भी बोल रहा था, तो संख्या का दो तिहाई मतलब दो बटा तीन, ठीक। क्या संख्या का दो बटा तीन, भाई संख्या कितना आई, चौंसठ आई ना, ठीक है।
इसका तीन चौथाई मतलब तीन बटा चार, ये सब कुछ करो तो बत्तीस आना चाहिए। अगर बत्तीस आ गया तो सही है और अगर नहीं आया तो गलत है। तो चलो भैया कर लो, चार से इनको काट दो सोलह आ जाएगा, तीन से तीन काट दो खत्म हो गया, सोलह का दो में गुणा कर लो बत्तीस बराबर बत्तीस आ गया, यानी एल एच एस बराबर आर एच एस। अतः हमारा जो मिशन है वो कामयाब हो गया। मतलब ये संख्या कौन सी थी, चौंसठ ही थी। देखिए उत्तर की जांच मैंने कर दिया इस गोले आकार वाले मानचित्र में, है ना। तो इनको जल्दी से लिखिए फटाफट, बहुत जल्दी लिखिए, देर मत करिए, कुछ सेकंड में लिखिए, वीडियो को रोक करके फटाफट नोट करिए। देखिए टाइप नंबर थर्ड है लेकिन सवाल नंबर फोर है, ये टाइप थर्ड का ही है। कह रहा किसी संख्या का थ्री अपान सेवन भाग जो है वो दो तिहाई का चार बटा पाँच भाग अड़तालीस है। मतलब सवाल समझिए, कोई एक संख्या है जिसका तीन बटा सात भाग, मतलब उस संख्या का तीन बटा सात भाग के दो तिहाई का, मतलब उस संख्या के तीन बटा सात भाग का जो भी कुछ आएगा उसका दो तिहाई, उसका दो तिहाई, और जो दो तिहाई करने पे आएगा उसका भी चार बटा पाँच भाग। इतनी सारी तिकड़म करने के बाद में अड़तालीस आएगा। तो फिर इतने पे ही नहीं रुकता कि संख्या बताओ, कह रहा फिर वो संख्या जो कुछ मिलेगा इतना कुछ भुजाने के बाद उसका तीस प्रतिशत का मान क्या होगा। है ना सवाल ये आपका समझदारी के लिए ना, ऑप्शन है आपके, आप जल्दी से सेलेक्ट करिए, अपने दिमाग में रखिएगा, किसी से मत बताइएगा। चलिए अब इनको हम हल करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा हमारे समझ से बी नंबर। देखते हैं क्या होगा। माना संख्या बराबर यक्स, क्या माना मैंने, संख्या बराबर यक्स माना। अब प्रश्न अनुसार according to the question, according to the question हम क्या करेंगे, जो जो कह रहा है एक्स का तीन बटा सात भाग के दो तिहाई, दो तिहाई मतलब दो बटा तीन का चार बटा पाँच भाग अड़तालीस है। देखिए एक बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ हर जगह का का की बात हो रही है, का और के ना, तो ये काका काकी आते हैं ना तो गुणा होता है, हर जगह मल्टीपल होता है, याद रखना। अगर अंतर बोलेगा कहीं भी तो घटाई दोगे, अगर कहेगा का अंतर चार बटा पाँच है या फिर तिहाई का जो है, या फिर तिहाई अंतर चार बटा पाँच, ऐसा कुछ अगर अंतर बोला या कुल बोला, कुल बोलेगा तो जोड़ोगे, अंतर बोलेगा तो घटाओगे, और का बोलेगा तो भाग करोगे। ये लैंग्वेज समझना, हिंदी का मैथ से क्या रिलेशन है। हाँ, इनको हल कर लीजिए, बस आपका आंसर आ गया। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो तीन से तीन कट जाएगा भैया, बाकी और तो कुछ नहीं कटेगा, सब फटाफट गुणा हो जाएगा। चार दूना आठ यक्स, नीचे ये सात पाँच पैंतीस, क्यों यही तो होगा ना, और बराबर आ जाएगा भैया अड़तालीस। ये फोर्टी एट एक जैसे लिख लो जिससे सुंदर लगे, अलग अलग भाषा में लग रहा है ये। अब यहाँ से हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकाल देना है फटाफट, और जो भी आएगा आपका आंसर आ जाएगा। इनका आप तिरछा गुणा कर लो, मल्टीपल कर लो तिरछा में।
देखिए इनको हल करना बहुत आसान है, सिंपल सा है। ये मैं साइड में आपको दिखा देता हूँ, सामने आपको पूरा क्लियर दिख रहा होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए देख लेते हैं। आ, इसमें क्या करेंगे, हमें यक्स का मान निकालना है, यहाँ पे हम एक लिख सकते हैं। देखिए इनको साइड में ले चल के हल कर देते हैं। क्रॉस मल्टीपल करेंगे, आपको पता है कि ये आठ यक्स बराबर हो जाएगा forty eight into thirty five. X की वैल्यू निकालोगे forty eight into thirty five upon eight आएगा, एट से काटोगे सिक्स आएगा, यक्स का value six into thirty five आएगा। मल्टीपल कर लोगे अगर आपको गुणा भाग आता है तो भैया ये दो सौ दस आएगा, लेकिन ये अभी उत्तर नहीं आया। क्यों? अभी तो वो संख्या आई है जिसका ये सब किया गया है, तिहाई चौथाई पचाई जो किया गया है, अभी वो संख्या आई है। उत्तर पूछ रहा है कि उस संख्या का तीस प्रतिशत बताइए। अब हम इसको तीस प्रतिशत निकालेंगे इसका, तब हमारा उत्तर आएगा। ठीक है, जल्दी लिख लीजिए, उसके बाद फिर हम आगे करते हैं। इसमें एक स्टेप और भी है, अभी इतने से ही काम नहीं चलने वाला। चलिए आगे भी आपको करवा देते हैं, बस देखते जाइएगा और देखते रहिएगा। अगर आपने आ, नहीं लिखा था ये जो मैं मिटा दे रहा हूँ, तो वीडियो को थोड़ा बैक करिए दस बीस सेकेंड, ये फिर से स्क्रीन पे आ जाएगा, घबराइएगा मत। चलिए अब लिखिए, अतः संख्या का तीस प्रतिशत क्या होगा भैया? तीस प्रतिशत मतलब दो सौ दस का तीस प्रतिशत। जीरो लेवल बहुत पढ़ाया हूँ, बुढ़ा आ गया पढ़ाते पढ़ाते। अरे इसका तो तीस प्रतिशत बता लोगे ना भाई, सिंपल सी बात है यार, ऐसे कर लो ना, दो सौ दस गुणा तीस। मैंने बताया था कि अगर प्रतिशत का चिन्ह हटाना है तो भाग कर दोगे, गुण लगाना है तो गुणा कर दोगे। सौ से भाग कर दीजिए, एक जीरो एक जीरो, और ये नीचे से दो जीरो ऊपर से दो जीरो कट गया, तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, तिरसठ आंसर आ गया। अब तिरसठ के ऊपर ये फारा जो भी यहाँ जादू टोना दिया गया आजमा के देख लो, फिर से वो संख्या अड़तालीस बन जाएगी। तिरसठ का तीन बटा सात करिए, फिर उसका दो बटा तीन करिए, फिर चार बटा पाँच करिए, देखिए हल करके फोर्टी एट आ जाएगा। नहीं आएगा तो फिर बताना हमें, ठीक है। तो ये इस तरह का सवाल हो गया आपका। इसमें हम आपके लिए होमवर्क का एक सवाल बना देते हैं, आप लोग थोड़ा दिमाग दौड़ा लेना और फिर मुझे बता देना। अगर ये 48 की जगह आपको ऐसे बदल दिया जाए, एक सवाल बन जाएगा आपके लिए। मान लो 70 कर दें और यहाँ पे भैया तीन बटा सात की जगह तीन बटा चार कर दें और दो तिहाई ऐसे रहने दो, इसको चार बटा तीन कर लो। अब अगर इसको हल करना हो, तीस प्रतिशत मान बताना हो तो क्या होगा, आप लोग करिए, ठीक है, ट्राई करिए, थोड़ा सा एक्सरसाइज हो जाएगी, आपका भी अभ्यास हो जाएगा। और हाँ, अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप निसंकोच बताइए। जो बच्चे pvrstudy ऐप में क्लास लिए हैं वो डाउट भी पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर अभी लास्ट में दिखाया जाएगा, वैसे आपके पास पहले से होगा।
ठीक ना। डिस्क्रिप्शन चेक करिए, इसके आगे पीछे की क्लास मिल जाएंगी। अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो डेमो और जो क्लास ऐप में होती है दोनों में अंतर ये होता है कि आपको ऐप में पूरा कोर्स जल्दी से जल्दी मिल जाता है और आप डाउट भी पूछ पाते हैं। जबकि यूट्यूब पे क्या होता है कि कोर्स बहुत ज़्यादा समय में ख़त्म होता है, क्योंकि फ्री का क्लास चलाने का टाइम ज़्यादा नहीं होता है, तो इस वजह से समय बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो फिर ऐसी क्लास का कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता। अच्छा, लेकिन हाँ, आपको क्लास तो पूरा मिलती है, अच्छे से मिलती है, सही से मिलती चैनल पे भी, लेकिन टाइम ज़्यादा लगेगा। देखिए एक बड़ा खतरनाक टाइप का सवाल आ गया, ये कंपटीशन में अक्सर पूछा जाता है, बहुत ही उम्मीद से और बड़ी ही प्यार से इसको देखना बहुत आसान है। ये देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर, तो ये छोटन तो है नहीं, ये इसके ऊपर वो कहावत लागू होती है कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर, और पंछी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। तो वही हाल है, ये बड़ा है तो क्या है, लेकिन ये बड़ा आसान है। आपने सुना होगा जब संख्या पद्धति में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं बता देता हूँ, एक से लेकर के यन तक लिखिए, आप लिखिए एक से लेकर, क्या लिखेंगे यहाँ पर, एक से लेकर यन तक की सभी, एक से लेकर के यन तक की सभी विषम संख्याओं का, विषम संख्याओं का योगफल, ठीक है। एक से लेकर के यन तक की सभी जो है विषम संख्याओं के वर्गों का योगफल। देखिए अगर यहाँ पे वर्ग ना होता तब हम लिखते एक से लेकर के यन तक की सभी संख्याओं का योगफल, फिर वहाँ पे ये फार्मूला चेंज हो जाता, छोटा हो जाता। लेकिन यहाँ पे वर्ग हो रहा है। अभी मैं आपको तीनों बता दूंगा अगले आने वाली क्लास में कि विषम संख्याओं के वर्गों का योगफल क्या होता है, विषम संख्याओं के घन का योगफल क्या होता है, और विषम संख्याओं का योगफल क्या होता है। जैसे कह दिया जाए एक से लेके उन्नीस तक, ये तो उन्नीस तक है क्योंकि पूछा है एक दो तीन पाँच, आपको दिख रहा होगा एक तीन पाँच सब क्या है, विषम है, लास्ट में उन्नीस है, मतलब ये उन्नीस तक पूछा है, है ना। तो आप क्या करेंगे, ये फार्मूला लगाएंगे जहां n बराबर लास्ट वाली संख्या होती है और उत्तर आपके सामने दौड़ के आ जाएगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा n का मान उन्नीस रखेंगे आप, और ये हो जाएगा उन्नीस धन एक, और ये हो जाएगा उन्नीस धन दो, और बटा ये छः हो जाएगा। फाइनल में नीचे अगर दिख रहा है तो मैं हल कर देता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इधर साइड आप हल करोगे तो क्या हो जाएगा, ये इधर आप हल करोगे तो ये उन्नीस गुणा ये बीस गुणा इक्कीस हो जाएगा बच्चा, नीचे छः हो जाएगा। इसको आप काट लोगे, अगर आप काट के देखो तो ये फाइनल में तो शायद नहीं कट रहा है, कटेगा क्या, कटेगा ना, काट के देखिए तीन से काट दें तो तीन दूना छः और तीन सते इक्कीस, दो से कट जाएगा दो एक कम दो और ये दो दहम्मा बीस। गुणा कर लीजिए आप, फाइनल में आपका आ रहा है। वहाँ के बाद मैं यहाँ लिख रहा हूँ दस सते सत्तर, ये उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस होता है ना, एक जीरो आ गया, मतलब ये ऑप्शन नंबर सी सही है। बात समझ में आई ना? ये आपका फार्मूला हो गया, कितना छोटा फथा प्यारा फथा ना। एक से लेकर के यन तक की सभी संख्याओं का योगफल, या फिर ऐसे पूछा जाए प्राकृतिक संख्याओं का योगफल, हाँ ये भी हो सकता है। एक से लेकर के यन तक की, चूंकि ये सभी नेचुरल नंबर ही तो हैं, एक से लेकर यन तक की सभी नेचुरल नंबर का जो सम है वो फार्मूला होता है n into n plus one and n plus two upon six. अगर यहाँ पर वर्ग ना होता तो क्या करते पता है, तब फार्मूला फिर बदल जाता। वो सवाल मैं आपको बताऊंगा, आप इसको नोट करिए। यहाँ पर आप सूत्र लिखने से पहले लिख लीजिएगा, एक से लेकर के यन तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल। और जो बच्चे लिखे हैं कि यह एन से एक से लेकर एन तक की सभी संख्याओं का योगफल, उनका भी ठीक है। आप प्राकृतिक संख्या ना लगाओ तब भी ठीक है, लेकिन अगर लगा लोगे थोड़ा और अच्छा हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ। इसी में मैं एक और सवाल बना देता हूं आप लोगों के लिए, ये लिख लो आप लोग। टाइप नंबर तो पांचवा ही रहेगा, ये सतवां सवाल हो जाएगा। अगर यहाँ पे ये थोड़ा बढ़ा दिया जाए, ले जा करके इसको पहुंचा दिया जाए पैंतालीस नहीं उनचास तक, अब बताओ इसका उत्तर क्या होगा। कैलकुलेशन करके आप खुद से मुझे बताओगे, आपके लिए अभ्यास प्रश्न हो गया। आप यहाँ पर हर जगह उन्नीस की जगह उनचास रखोगे, ये हर जगह आप उनचास रखोगे, नीचे के सारे मान बदल जाएंगे, ये सारा सिस्टम बदल जाएगा। कैलकुलेशन आपको करना होगा और करके हमें बताइएगा, ठीक है, कमेंट करके बताइएगा, हम आपको बता देंगे। एक बात और सुन लीजिए, अभी आगे आप कुछ क्लास करेंगे तो हो सकता है आपको इसकी ट्रिक भी दिखाएं, अभी इसकी कोई ट्रिक नहीं हमारे पास, ठीक है। चलें आगे, नोट कर लिए, इनको करके दिखाना मुझे। चलिए देखिए आपका टाइप नंबर छः हो गया और ये आपका इस टाइप का लास्ट सवाल है। अगर इस तरह से पूछा जाए कि वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस और फिर डॉट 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 टेन का क्यूब, इसका मतलब ये है कि ये नंबर सीरियल से है, एक का क्यूब फिर दो का क्यूब फिर तीन का क्यूब फिर चार का क्यूब फिर पाँच का क्यूब, क्यूब मतलब घन, हाँ बराबर दस का क्यूब, दस जो है लास्ट संख्या है, इसका मान तीन हज़ार पच्चीस है। तो कह रहा है कि दो का क्यूब धन चार का क्यूब धन छः का क्यूब और dot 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 बीस का क्यूब, यानी सम संख्याओं का क्यूब, याद रखना, चूंकि यहाँ पे देखो सभी इवन नंबर हैं। पूछा है मान, क्या करेंगे, चलिए जैसे कह रहा वैसे हम भी करते हैं। इनको हल करने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है, इसमें से ऑप्शन आप लोग जल्दी से अपने मन में सोच लीजिए, उसके बाद आगे चलते हैं। देखो भैया यहाँ पे जो संख्याएं दी गई हैं, आ, आप लिखिए दिया है, क्या दिया है, जो दिया है उसी में से हम निकालेंगे। हमें ये दिया है कि वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब और प्लस थ्री का cube plus dot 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 दस का क्यूब बराबर तीन हज़ार पच्चीस है। कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा कि यहाँ पे तो तीन का क्यूब नहीं दिया था, काहे तीन का क्यूब लिख दिए। ये एक सीरियल से दिया है, इसमें दस के पहले सारी संख्याएं हैं। यहाँ पे तीन भी है, चार भी है, पाँच भी है, छः भी है, सात आठ नौ सब हैं। चाहे तो हम पूरा लिख दें, कोई गलती नहीं है, ठीक है, इतना ठीक है। इसमें से हम दो का क्यूब क्या करेंगे, बाहर निकाल लेंगे। लेकिन अभी एक बात आप ध्यान दीजिए, ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो गड़बड़ हो गया। हमें ये तो दिया है ना, ठीक है, तो कुछ गड़बड़ नहीं हुआ। चलिए हमें मान किसका निकालना है, ज्ञात करना है या फिर वैसे लिख लीजिए, लिखिए, चलिए ज्ञात करना है लिख लीजिए, थोड़ा ढंग से हो जाए। क्या ज्ञात करना है, टू का क्यूब प्लस फोर का क्यूब प्लस सिक्स का क्यूब और प्लस डैश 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 ये बीस का क्यूब, इसका मान हमें ज्ञात करना है। बहुत ही सिंपल है, चुटकी भर में आ जाएगा, लेकिन आपको थोड़ा तरीका पता होना चाहिए। अगर हम इसमें दो का क्यूब कॉमन निकाल लें तो आपको पता है सब आधे हो जाएंगे ना। वो कैसे, मैं एक बार लिखता हूँ, नहीं समझ में आएगा तो मैं बता दूंगा। ये देखो, ये सब आधे हो जाएंगे, बोलो हो जाएंगे ना, हो जाएंगे ना भैया। देखो कॉमन का मतलब होता है भाग करना। क्या होता है कॉमन का मतलब होता है भाग करना। जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल दिखाऊं, मैं देखूं पहले कि दिख किधर रहा ज़्यादा बढ़िया से, दिख तो हर जगह रहा है। तो नीचे आप इधर साइड थोड़ा सा एग्जाम्पल देख लीजिए। अगर ये दो का क्यूब है और धन ये चार का क्यूब है और ये छः का क्यूब है ना, इसमें अगर हम दो का क्यूब कॉमन ले रहे हैं, इसका मतलब क्या है आपको पता है? इसका मतलब ये है कि हम इसको दो का क्यूब से भाग दे दे रहे हैं, ठीक है। तो दो के क्यूब से भाग दोगे तो एक आएगा ना, एक का क्यूब तो आप कर सकते हो, कर सकते हो ना। ये चार का क्यूब है ना, चार का क्यूब को दो का क्यूब कॉमन का मतलब है कि इसे हम दो का क्यूब से भाग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, दो का क्यूब से भाग कर दे रहे हैं। अब ध्यान दीजिए, आधार जो है एक समान है, घाते अलग अलग हैं, या फिर आधार घाते तो आप छोड़ दो, एकदम बेसिक पे चले जाओ, एकदम बेसिक पे चले जाओ भैया। तो ये आपका चार का क्यूब का मतलब है कि चार गुणा चार गुणा चार ना, दो का क्यूब का मतलब ये है, बोलो यही है ना, यही है ना, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना। मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि ये कॉमन लेने के बाद इसके अंदर के जो बचे हुए अवशेष हैं कैसे आए हैं। काट दो सबको, अरे मैं तो उल्टा कर दिया थोड़ा सा, वैसे कहने का मतलब एक एक काटना है, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो दूना चार, ऊपर दो दो तीन बार आया ना। फाइनल में इनको गुणा अगर आप करोगे तो दो का क्यूब लिख सकते हो ना, लिख सकते हो ना। तब जब मैंने दो का क्यूब कॉमन लिया था तो इसलिए यहाँ कॉमन ले लिया, इनकी जगह पे वन का क्यूब लिखा और है इनकी जगह पे दो का क्यूब लिखा। इसी तरह से आप भाग दोगे ये सिक्स का क्यूब में दो का क्यूब से तो ये तीन का क्यूब आएगा फाइनल, ऐसे ही ये सब हो जाएगा, ठीक है। इसमें कोई डाउट नहीं किसी को ना। थोड़ा सा आपको दिमाग का यहाँ पे प्रयोग करना है, बाकी आसान बहुत अच्छा सा ये कहानी है। चलिए बस अगर इतना आप समझ गए यानी कि गाड़ी पार हो गई हम लोग की। अब ये क्वेश्चन का आंसर आ चुका है। क्यों आ चुका है? क्योंकि हमें इसका तो मान दिया जो कोष्टक में लिखा है, ये दिया ऊपर, मैंने पहले इसलिए लिख दिया था। तो दो का क्यूब का मतलब होता है आठ और इसका मान दिया है तीन हज़ार पच्चीस, सबका गुणा कर लीजिए, गुणा करना आपको आता है, चुटकी भर में आपका आंसर आ गया। ये देखो आठ पंचे चालीस हासिल आया चार, और आठ दूना सोलह चार बीस का जीरो हासिल आया दो, दो लिख लो, आठ त्रिक चौबीस। गुणा करना आपको आता है, कुछ बताना नहीं है, ऑप्शन नंबर आपका सी सेलेक्ट हो जाएगा। तो साथियों कैसी लगी आपको ये क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो निसंकोच आप उसे हमें बताइए, और फिर मिलते हैं हम अगली क्लास में। हाँ, चलते चलते एक बात और बता दें, अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं या फिर आप इसे यूट्यूब पे फ्री क्लास के रूप में देख पा रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारी फ्री क्लासें भी चलती हैं, तो आप क्या करेंगे, इस तरह की, जैसे आपने अभी तक देख लिया पिछली तीन क्लास ना, इस तरह की इस क्वालिटी में और इसके साथ साथ डाउट पूछने का भी एक आपको ऑप्शन मिलेगा। तो आप pvrstudy ऐप में जाके कोर्स अच्छे से देखिए, ज़्यादा बेहतर होगा। बाकी यूट्यूब पे तो आपको ऐसे क्लासें मिलती रहेंगी, इसके लिए कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ pvrstudy channel number दो सब्सक्राइब करके रखना है और बने रहना है हमारे साथ में। हम आपको ऐसे ही क्लास देते रहेंगे, लेकिन इस तरह से क्लास हो सकता है आपको लेट हो जाए कोर्स ख़त्म होने में, आ, क्योंकि थोड़ा कभी-कभी बीच में जब ज़्यादा बिजी हो जाता है शेड्यूल तो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप निसंकोच हमें बताइए और इस वीडियो को अपने साथियों में ज़रूर शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। उम्मीद करते हैं कि आपके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होगा। जो भी छात्र टेट ctet या कुछ भी इस प्रकार का SUPER TET वगैरह देना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है।